Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। Magnet Brains आपके लिए 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है, यानी कि आप हमारे चैनल पर आएंगे तो यहाँ पर आपको कोई भी वीडियो या किसी भी सब्जेक्ट, किसी भी क्लास का वीडियो देखने के लिए ना ही कोई पेमेंट करनी है, ना ही कोई कूपन लेना है और ना ही किसी तरह के पैकेज को परचेज करना है। यहाँ पर सिर्फ आपको अपनी समस्याओं के सा-, के साथ आना है और हमसे समाधान लेकर जाना है। तो यहाँ पर आपको जितना भी वीडियो मिल रहे हैं सभी 100% फ्री मिल रहे हैं, यानी कि Magnet Brains आपको 100% फ्री एजुकेशन दे रहा है। अब आपकी स्टडीज़ को और अच्छा बनाने के लिए हम बुक्स और ई बुक्स लेकर भी आए हैं। अब ये जो बुक्स और ई बुक्स हम आपके लिए लाए हैं ये आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के सभी सब्जेक्ट्स के लिए मिल रही हैं। इसमें कंटेंट हमने बहुत अच्छा रखा है ताकि आपको हर एक चीज़ बहुत अच्छे से समझ में आए। साथ ही साथ हमने इसे और ज़्यादा असरदार बनाने के लिए इसे अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है, जैसे कि आपकी थ्योरी बुक्स हो गई, आपकी एमसीक्यूज बुक हो गई, सैम्पल पेपर सोल्यूशन बुक्स हो गई, आपका कंप्लीट चैप्टर रिवीजन बुक हो गई। तो मतलब हर एक कैटेगरीज हमने अलग-अलग कर दी है, जिससे आप अपनी पढ़ाई को और ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकें। अब आता है कि ये बुक्स आपको मिलेंगी कैसे। तो ये बुक्स प्राप्त करने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक फॉर्म दिया गया है, आपको वो फॉर्म फिल करना है। तो आप फिल कर कर जैसे ही सबमिट करेंगे हमारी टीम आपसे इसके रिगार्डिंग कांटेक्ट करेगी। बस आपको इतना करना है। तो अब जैसे कि आप देख रहे हो कि आज का जो हम वीडियो लाए हैं ये है Magnet Brains टेस्ट पेपर। ये टेस्ट पेपर हम आपके लिए लेकर आए हैं कि आपका जब भी टेस्ट या एग्जाम कुछ होता है तो हर एक चैप्टर का हम अलग-अलग टेस्ट पेपर लेकर आए हैं। इस टेस्ट पेपर को आप सॉल्व करेंगे तो आपको मतलब आप एक तरीके से आपका रिवीजन हो जाएगा। हम्म? तो यहाँ पर हर एक चैप्टर का अलग-अलग टेस्ट पेपर ले आई हूँ। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं कि थर्ड से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के जितने भी टेस्ट पेपर हैं आपके लिए ऑल सब्जेक्ट मिल रहे हैं और वो भी 100% फ्री है। तो ये हमने आपको बता दिया कि आपको सारे वीडियोस फ्री मिल रहे हैं प्लस ये टेस्ट पेपर। एग्जाम्स के दौरान इनका प्रैक्टिस करिए और अच्छे से अच्छे अपनी आप तैयारी कर लीजिए। तो आपको आज हम कौन सा लेकर आए हैं, कौन सी क्लास है, कौन सा सब्जेक्ट है, फटाफट पता करते हैं। तो आज की हमारी जो क्लास है ये है class 10th Hindi course A Kshitij भाग 2 के गद्य खंड का अध्याय। तो आपको पता है कि हमारी क्षितिज बुक दो खंडों में विभक्त है, काव्य खंड और गद्य खंड। तो गद्य खंड में हमारे पास में जो आज का चैप्टर है वो है netaji ka chashma. तो ये चैप्टर हमने पढ़ लिया है कि किस तरीके से हालदार साहब जो है वो एक कस्बे से गुजरते हैं और वहाँ पे नेताजी की मूर्ति को देखते हैं जो बगैर चश्मे की होती है, और जितनी बार वो वहाँ जाते हैं हमेशा चश्मा बदला होता रहता था। फिर उसके बाद कैसे उसमें चश्मा नहीं रहता, कैसे निराश हो जाते हैं, चश्मा लगाने वाला वो कैप्टन जो है वो मर जाता है, उनको चिंता होती है, फिर वो वहाँ से आना, उस मूर्ति को देखना बंद कर देते हैं।
फिर एक दिन देखते हैं कि उस चश, उस मूर्ति पे जो है एक सरकंडे का चश्मा लगा हुआ है। तो ये पूरी कहानी हमने पढ़ी और समझी। तो आज हम इस कहानी को जब पढ़ चुके हैं, समझ चुके हैं, तो आज फटाफट इसका टेस्ट पेपर भी हम सॉल्व करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास में जो यहाँ पर आ रहा है वो है गद्यांश। गद्यांश आधारित बहुविकल्पीय प्रश्न रहेंगे हमारे पास में। फिर उसके बाद हमारे पास सब्जेक्टिव प्रश्न है। तो ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव दोनों ही तरह के प्रश्न हमने आपको टेस्ट पेपर में दिए हुए हैं। यहाँ पर क्या है देखिए, पहले हम गद्यांश को ध्यान से पढ़ेंगे। पहला गद्यांश है, पूरी बात तो अब पता नहीं, लेकिन लगता है कि देश के अच्छे मूर्तिकारों की जानकारी नहीं होने और अच्छी मूर्ति की लागत अनुमान और उपलब्ध बजट से कहीं बहुत ज़्यादा होने के कारण काफ़ी समय ऊहापोह और चिट्ठी पत्री में बर्बाद हुआ होगा और बोर्ड की शासनावधि समाप्त होने की घड़ियों में किसी स्थानीय कलाकार को ही अवसर देने का निर्णय किया गया होगा और अंत में कस्बे के इकलौते हाई स्कूल के इकलौते ड्राइंग मास्टर मान लीजिए मोतीलाल जी को यह काम सौंप दिया गया होगा, जो महीने भर में मूर्ति बनाकर पटक देने का विश्वास दिला रहे होंगे। तो अब यहाँ पर मूर्ति जो बनी नेताजी की, वो कैसे बनी और किसने बनाई, ये चीज़ हमने इसमें देख ली। अब इस पे आधारित प्रश्न देखिए क्या है। गद्यांश के आधार पर बताइए कि मूर्ति बनाने का अवसर किसे दिया गया, किसको दिया गया था? स्थानीय कलाकार को, मोतीलाल जी को, सरकारी कार्यालयों को या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो देखिए यहाँ दो चीजें थी, पहला था स्थानीय कलाकार और दूसरा था मोतीलाल जी। दोनों ही आए हैं तो क्वेश्चन में भी दोनों हैं, लेकिन अंत में जाके किसको ये सौंपा गया था? तो वो मोतीलाल जी को सौंपा गया था, जो स्थानीय कलाकार नहीं थे, वो इस एक स्कूल में कार्यरत ड्राइंग टीचर थे। तो सही ऑप्शन हमारा क्या रहेगा, मोतीलाल जी को ये चीज सौंपी गई थी। नेक्स्ट आते हैं, मोतीलाल जी को मूर्ति बनाने का कार्य क्यों सौंपा गया, उन्हें किस लिए सौंपा गया भाई? देश के अच्छे मूर्तिकारों की जानकारी के अभाव में, यानी कि देश के अच्छे मूर्तिकारों की जानकारी नहीं थी इसलिए, या नगर पालिका बोर्ड की शासनावधि समाप्त होने का, कि भाई नगर पालिका भी बहुत जल्दी में थी कि फटाफट मूर्ति बना ले इसलिए, का खा दोनों, या अच्छी मूर्ति बनाने के लिए। तो सही ऑप्शन क्या है हमारा, गद्यांश से का और खा दोनों ही है, तो हम यहाँ पर आपका तीसरा ऑप्शन टिक करेंगे। नेक्स्ट आते हैं, प्रस्तुत गद्यांश किस पार्ट से लिया गया है? अब ये कौन से पार्ट से लिया गया है, इसके लेखक का नाम बताइए। तो ये पार्ट हम पढ़ रहे हैं, हमने पार्ट कौन सा ये पढ़ा है, netaji ka chashma, और इसके राइटर हैं स्वयं प्रकाश जी। तो सही हमारा क्या है, खा आएगा। नेक्स्ट आते हैं, मूर्ति बनाने के मार्ग में क्या क्या परेशानी आई, क्या क्या परेशानी थी? अच्छे मूर्तिकारों का अभाव था, उपलब्ध बजट की कम होना था, का खा दोनों, या स्थानीय कलाकार का गुणी होना था। तो सही ऑप्शन क्या है हमारे, का और खा दोनों ही सही हैं, तो हम गा पे मार्क करेंगे। मतलब मूर्ति, अच्छे मूर्तिकार नहीं थे इसीलिए मास्टर जी को दी गई मूर्ति बनाने के लिए, और दूसरा बजट भी कम था भाई, अच्छे अगर मूर्तिकार को बुलाते तो इतना बजट नहीं था भाई नगर पालिका के पास, तो ये दोनों ही परेशानियां आई थी।
फिर एक गद्यांश के आधार पर बताइए कि मोतीलाल जी ने मूर्ति बनाने का कार्य कब पूरा करने का विश्वास दिलाया है। उन्होंने कितने टाइम में वो मूर्ति बना देने के वादा किया? एक महीने, हफ्ते भर, सप्ताह भर या इनमें से कोई नहीं। तो उन्होंने क्या बोला था? उन्होंने बोला था एक महीने में वो मूर्ति बनाकर पटक देंगे। अब आते हैं दूसरा गद्यांश क्या है। हालदार साहब को पान वाले द्वारा एक देशभक्त का इस तरह मजाक उड़ाया जाना अच्छा नहीं लगा। एक बेहद बूढ़ा मरियल सा लंगड़ा आदमी सिर पर गांधी टोपी और आंखों पर काला चश्मा लगाए, एक हाथ में एक छोटी सी संदूकची और दूसरे हाथ में एक बांस का बांस पर टंगे बहुत से चश्मे लिए अभी अभी एक गली से निकला था और अब एक बंद दुकान के सहारे अपना बांस टिका रहा था। तो इस बेचारे की दुकान भी नहीं, फेरी लगाता है। हालदार साहब चक्कर में पड़ गए। पूछना चाहते थे इसे कैप्टन क्यों कहते हैं, क्या यही इसका वास्तविक नाम है? लेकिन पालवान पान वाले ने साफ बता दिया था कि अब वह इस बारे में और बात करने को तैयार नहीं है। तो भाई हालदार साहब जब गुजरते थे तो वो हर बार देखते थे कि चश्मा बदला होता है, तो भाई पान वाले के पास पान खाते थे तो उसी से पूछ लिया कि भाई ये कैसे होता है, तो उन्होंने बताया कैप्टन है, कैप्टन बदलता है। तो उनको लगा हालदार साहब को कि कैप्टन कोई देश जो है वो सैनिक है या कर्नल है जो ऐसा काम करता है। <coughs> तो इस बात पर पान वाला हंसने लगा। उसने कहा एक बूढ़ा सा मरियल सा है वो देखो चला आ रहा है। तो इस तरीके से कैप्टन का मजाक उड़ाया जाना जो है हालदार साहब को अच्छा नहीं लगा था। और कैप्टन कैसा था ये पूरी रूपरेखा इस गद्यांश में दी गई है। तो अब इस पर आधारित प्रश्न देखिए क्या है। प्रस्तुत गद्यांश में देशभक्त किसे कहा गया है? किसको देशभक्त कहा गया है? हालदार साहब को, कैप्टन चश्मे वाले को, सामान्य आदमी को या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर इस जो गद्यांश हमने पढ़ा है इसमें देशभक्त बोला गया है कैप्टन चश्मे वाले को, क्योंकि वो चश्मा बदलता रहता था नेताजी की मूर्ति का। फिर एक गद्यांश के आधार पर बताइए हालदार साहब किसे देखकर आश्चर्यचकित हो गए थे? उन्होंने कैप्टन की इमेज कुछ और ही बनाई बनाई थी अपने दिमाग में, लेकिन जब वो उनके सामने आया तो उनको देखकर वो आश्चर्यचकित हो गए थे। तो किसको देखकर? कैप्टन को देखकर आश्चर्यचकित हो गए थे। गद्यांश के आधार पर बताइए कैप्टन देखने में कैसा था? बेहद बूढ़ा, मरियल सा, लंगड़ा या ये सभी? तो यहाँ पर क्या था, हम बोलेंगे ये सभी था। बूढ़ा भी था, मरियल सा, दुबला पतला सा और लंगड़ा व्यक्ति था कैप्टन। पान वाला किस बारे में बात करने को तैयार नहीं था? अब कैप जो है हालदार साहब है वो पूछना चाहते हैं पान वाले से, लेकिन पान वाला बात नहीं करना चाहता। किस बारे में? कैप्टन के बारे में, हालदार साहब के बारे में, पान के बारे में या उपरोक्त में से कोई भी नहीं। तो सही ऑप्शन है हमारा कैप्टन के बारे में, वो अब आगे और बात नहीं करना चाहता था।
हालदार साहब को पान वाले की कौन सी बात अच्छी नहीं लगी? कौन सी बात नहीं अच्छी लगी थी? पान बनाना, एक देशभक्त का मजाक उड़ाना, हालदार साहब पर हंसना, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो उन्हें अच्छी नहीं लगी थी वो बात थी एक देशभक्त का मजाक उड़ाना, क्योंकि वो कैप्टन का मजाक उड़ा रहे थे, उड़ा रहा था, और कैप्टन जो है वो एक देशभक्त व्यक्ति था, इसलिए हालदार साहब को उसका मजाक उड़ाना बिल्कुल भी पसंद नहीं आया था। अब यहां से हमारे वर्णात्मक प्रश्न शुरू होते, होते हैं, अर्थात सब्जेक्टिव जो है वो शुरू हो रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए थोड़ा सा डिफरेंस आएगा हमारे लिखने और आपके लिखने पे, लेकिन बस जो आपको ध्यान देना है कि जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है वो आंसर हमने यहाँ पर लिखा है या नहीं, इस पे मेन ध्यान देना है, ठीक है। तो पहला प्रश्न आ रहा है हमारा सब्जेक्टिव का, और प्रश्न पत्र का ग्यारह प्रश्न है। लेखक ने मूर्ति के बनाने में होने वाली देरी के लिए किसे उत्तरदायी ठहराया और क्यों? लेखक ने मूर्ति जो बनी उसमें जो देरी लगी उसके लिए वो किसको ब्लेम करते हैं लेखक और क्यों करते हैं? तो क्या है, लेखक मूर्ति के बनाने में होने वाली देरी के लिए शासन व्यवस्था पर कटाक्ष करता है एवं उसे उत्तरदायी ठहराते हुए कहता है कि कस्बे की नगरपालिका के बोर्ड या प्रशासनिक अधिकारियों को देश के अच्छे मूर्तिकारों की जानकारी नहीं होगी। संभवतः यही कारण है कि मूर्ति की लागत अनुमान और उपलब्ध बजट में बहुत ज्यादा होने के कारण काफी समय ऊहापोह यानी कि तर्क वितर्क चलाए होंगे और चिट्ठी पत्री यानी पत्र व्यवहार हुए होंगे में बर्बाद हुआ होगा। कारण क्या है कि भाई वो मूर्ति बहुत पहले लग जानी चाहिए थी, लेकिन मूर्ति लगने में बहुत देर हुई। इसका कारण क्या था, जो वहां की कस्बे की नगर पालिका थी ना, उनको एक तो अच्छे मूर्तिकारों की जानकारी नहीं होगी। अब जानकारी नहीं है तो अगर उन्होंने जानकारी करी तो उनके पास इतना बजट नहीं है कि वो अच्छे मूर्तिकार को दे सकें। इन सारी चीजों में या तो बहुत सारा आर्ग्यूमेंट हुआ होगा, इसमें समय बर्बाद हुआ, या बहुत ज्यादा पत्र व्यवहार हुआ होगा, इसलिए समय बर्बाद हुआ। तो इस कारण से ये मूर्ति लगने में थोड़ी देरी हुई होगी, इसीलिए इस चीज को उन्होंने बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, netaji ka chashma पाठ में नगरपालिका की कार्य पद्धति पर व्यंग छिपा है, उसे अपने शब्दों में लिखिए। अब कार्य पद्धति यानी नगरपालिका के कार्य करने के तरीके पे जो है कटाक्ष किया गया है, अर्थात व्यंग किया गया है। अब उसे हमें अपने शब्दों में लिखना है। अब कटाक्ष कैसे था, उनका शासनावधि खत्म हो रही थी, उन्हें अच्छे क्या कहते हैं कलाकारों की पहचान नहीं थी, ये सारी चीजें थी। और अंत, अंत में क्या हुआ, एक ड्राइंग मास्टर को नेताजी की मूर्ति बनाने का काम सौंप दिया गया था। तो ये सारी चीजों को हमें यहाँ पर अपने शब्दों में देना है कि किस तरीके से उन्होंने समय को बर्बाद किया, कैसे पत्र व्यवहार में या तर्क वितर्क में उन्होंने काम किया, ये सारी चीजें हमें यहाँ पर देनी है।
Netaji Ka Chashma पाठ में लेखक ने नगरपालिका की कार्य पद्धति पर व्यंग्य किया है। नगरपालिका का बहुत सारा समय असमंजस में तथा चिट्ठी पत्री जैसी औपचारिकताओं में नष्ट हो जाता है, जिसके कारण कार्य होने में देरी होती है। अंत में जल्दबाजी में कार्य ठीक ढंग से भी नहीं किया जाता। तात्पर्य यह है कि नगरपालिका की कार्य पद्धति में औपचारिकता तथा दिखावे का ही अधिक महत्व दिया जाता है। अब नगर पालिका क्या थी, उसकी हर, हर नगर पालिका एक लिमिटेड टाइम पीरियड यानी पाँच साल के लिए चुनी जाती है। अब पाँच साल का समय समाप्त होना था और उन्होंने बहुत सारे काम किए थे और कुछ उन्हें करने बाकी थे जो उनके टारगेट में थे। जो था दे, क्या कहते हैं, कस्बे का जो मेन सेंट्रल चौराहा था उसमें मूर्ति लगाने का काम था जो इन्होंने नहीं किया था। अब एक महीने के अंदर इनकी अवधि खत्म होने वाली थी, तो जल्दी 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 में काम किया गया। एक तो पहले तो आपने ध्यान नहीं दिया, इतना ज़्यादा आपने समय फालतू में बर्बाद किया, और फिर उसके बाद जब आपने जल्दी जल्दी में काम किया तो काम ढंग से नहीं हुआ। मूर्ति तो बनी लेकिन उसमें से चश्मा गायब हो गया। तो इस तरीके से जल्द कहते हैं ना, जल्दी का काम शैतान का, तो वही काम यहाँ पर हुआ, जल्दबाजी में हुआ तो गड़बड़ हो गया। तो ये इस तरीके से काम हुआ था, जिसे हम अपने शब्दों में यहाँ पर व्यक्त कर देंगे। नेक्स्ट आते हैं, Netaji Ka Chashma पाठ में वर्णित नेताजी की मूर्ति का वर्णन संक्षेप में अपने शब्दों में करिए। तो जो मूर्ति वहां पर लगाई गई थी, जो मूर्ति वहां पर बस्ट जिसको हम बोलते हैं, लगाई गई थी नेताजी की, उस मूर्ति को हमें अपने शब्दों में बयां करना है। इसके बारे में पाठ में दिया हुआ था, पाठ में हमने पढ़ा है। अब इसे हमें क्या करना है, अपने शब्दों में लिखना। देखिए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, बोस की मूर्ति संगमरमर की थी और यह टोपी की नोक से कोट के दूसरे बटन तक की दो फुट ऊंची थी। यानी कि टोपी की जो नोक होती है उनकी ऐसे होती है ना टोपी नेताजी की, यहां से लेकर बटन के दो कोट तक, कोट के जो दो बटन होते हैं वहां तक की इतनी मूर्ति थी, जिसे बस्ट कहते हैं। नेताजी सुंदर लग रहे थे, कुछ कुछ मासूम और कमसिन। फौजी वर्दी में नेताजी की मूर्ति को देखते ही उनके दिल्ली चलो, तुम मुझे खून दो जैसे नारे याद आने लगते थे। केवल एक चीज की कमी थी जो देखते ही खटकती थी, नेताजी की आंखों पर संगमरमर का चश्मा नहीं था। मूर्ति को एक असली सामान्य चश्मा पहनाया गया था। उनके नेताजी की मूर्ति को आपने चश्मा देखा ना, वो गोल पतले से फ्रेम का चश्मा पहनते थे, लेकिन उनकी जो यहाँ पर जो मूर्ति लगी थी उस पे क्या था, एक सामान्य उन्होंने पहना हुआ था असली फ्रेम का चश्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूर्ति के चेहरे पर सरकंडे का बना चश्मा लगा देखकर हालदार साहब की आंखें क्यों भर आईं? अब मूर्ति जो बनाकर लगाई गई उसमें चश्मा नहीं था, उस चश्मे को हर चश्मा उस मूर्ति पर लगाया किसने? कैप्टन ने लगाया। कैप्टन उस कमी को पूरा कर रहा था, लेकिन जब कैप्टन मर गया तो वो मूर्ति अब बगैर चश्मे की थी और नेताजी की मूर्ति कभी भी बगैर चश्मे की अच्छी नहीं लगती। इस चीज़ से नेताजी जो हलदार साहब है बहुत दुखी थे। लेकिन एक दिन जब वो वहां से गुजरे तो उस पर सरकंडे की जो है वो चश्मा लगा था। अब सरकंडे का चश्मा क्या होता है? पतली डंडियां होती हैं जिसे हम इजीली फोल्ड कर सकते हैं, बच्चे उससे बहुत तरह तरह की चीज़ें बनाते हैं। तो वो सरकंडा मतलब पतली डंडी होती है जिसे हमें कार्विंग हम आसानी से कर सकते हैं, लचीली होती है वो। तो उससे चश्मा बनाकर नेताजी की मूर्ति पर बच्चों ने लगा दिया था। जब उन्होंने ये मूर्ति देखी कि अरे सरकंडे का चश्मा लगाया तो वो बहुत भावुक हो गए, क्योंकि पहले निराश थे कि भाई अब कोई देशभक्त बच्चा ही नहीं जो नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगा सकता। लेकिन वो बहुत प्रसन्न हुए कि हमारी आने वाली भावी पीढ़ी जो है वो देशभक्ति से भरी हुई है, इसीलिए वो बहुत ज़्यादा इमोशनल हो गए थे। क्या है देखिए, मूर्ति के चेहरे पर सरकंडे का बना चश्मा लगा देखकर हालदार साहब की आंखें इसलिए भर आईं क्योंकि उन्हें महसूस हुआ कि देश के लिए बलिदान करने वालों के लिए अभी भी लोग के, लोगों के मन में श्रद्धा का भाव है। ऐसी भावनाएं रखने वाले लोगों का देश कभी गुलाम नहीं हो सकता है। मतलब अभी भी लोगों के दिलों में देशभक्ति की भावना बाकी है। नेक्स्ट है, यदि हालदार साहब को नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगा नहीं मिलता तो उनके मन में किस प्रकार का भाव आता? यानी कि वो सरकंडे का चश्मा देखकर खुश हो गए थे, अगर मान लो नहीं होता तो क्या होता, ये चीज आपको इमेजिन करके यहाँ पर लिखनी है। यदि हालदार साहब को नेताजी की मूर्ति पर चश्मा लगा नहीं मिलता तो उन्हें इस बात का बहुत दुख होता कि वर्तमान समय में लोगों के दिलों में देशभक्ति की भावना कम होती जा रही है। समाज में देशभक्ति या देशभक्त दोनों का स्थान सिमटता सा जा रहा है। कैप्टन की मृत्यु के बाद नेताजी की मूर्ति पर चश्मा नहीं होने के बाद उनका यह भाव विश्वास में बदल जाता। मतलब अगर उनको नहीं मिलता तो उन्हें लगता कि शायद अब इस दुनिया में कोई देशभक्त बचा ही नहीं, सबके अंदर से वो देशभक्ति और देशभक्तों के लिए जो भावना होनी चाहिए वो समाप्त हो चुकी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके विचार से पानवाला या कैप्टन में से असली लंगड़ा कौन है? तर्क सहित उत्तर दीजिए। लंगड़ा कौन था? भाई एक विचारों से लंगड़ा था और एक शारीरिक रूप से लंगड़ा था, यानी कि पान वाला मानसिक रूप से लंगड़ा था और हमारे कैप्टन जो है वो शारीरिक रूप से लंगड़े थे। अब आपको बताना है इसमें वास्तविक लंगड़ा हुआ कौन, ठीक है। कैप्टन शारीरिक दृष्टि से लंगड़ा था, उसकी शारीरिक विकलांगता ईश्वर प्रदत्त है, लेकिन वह मानसिक दृष्टि से अत्यंत स्वस्थ था, यानी कि वो दिमाग से और दिल से बहुत अच्छा था, तभी तो नेताजी की मूर्ति पे वो चश्मा लगा रहा था।
उसके मन में देशभक्तों के प्रति अत्यंत सम्मान की भावना थी। इसके विपरीत पान वाले के मन में ना तो देशभक्ति है और ना ही देशभक्तों के प्रति सम्मान की भावना। वह मानसिक रूप से अस्वस्थ एवं विकलांग है। उसकी टिप्पणी देशभक्त को दुखी करती है। अतः मेरे विचार से असली अवास्तविक लंगड़ा पान वाला है। भाई, हमारा देश को आजाद कराने का काम हमारे देशभक्तों द्वारा संपन्न किया गया। हम तो अब हमारा उन देशभक्तों के प्रति हम कुछ कर तो नहीं सकते, लेकिन कम से कम आदर और सम्मान को तो हम बना रख सकते हैं। उनकी बेइज्जती करना तो हमारा कोई हक नहीं बनता। और जो जिनके अंदर देशभक्ति की भावना है, जो हमारे देश के लिए कार्य कर रहे हैं अभी प्रेजेंट टाइम में, उनके लिए हमें सम्मान बनाए रखना है। तो यहाँ पर ये सम्मान पान वाले के अंदर नहीं थी। तो मानसिक रूप से लंगड़ा कौन हुआ? वो वास्तविक रूप से हम लंगड़ा बोलेंगे, वो पान वाला था। कैप्टन शारीरिक रूप से था, लेकिन मानसिक रूप से वो पूरी तरीके से स्वस्थ था, क्योंकि वो देशभक्ति और देशभक्तों के लिए उसके अंदर सम्मान था, वो आज़ादी की कीमत को समझता था। Netaji ka chashma पाठ का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए कि अब ये पाठ हमारे सामने किस उद्देश्य से रखा गया है, हमें ये चीज यहाँ पर बतानी है। कैप्टन चश्मे वाले के माध्यम से लेखक ने देशभक्ति की भावना को स्पष्ट किया कि देश के निर्माण व विकास की प्रक्रिया में प्रत्येक नागरिक अपने अपने तरीके से सहयोग करता है। इस प्रक्रिया में बड़ों के साथ साथ बच्चे भी शामिल हैं। देश के प्रत्येक नागरिक और इसकी सभी चीजों से प्यार करने वाला, देश की समृद्धि के लिए प्रयास करने वाला हर नागरिक, हर व्यक्ति देशभक्त है। तो यहाँ पर ये पाठ हमारे सामने किस उद्देश्य से रखा गया? सिंपल एक लाइन में अगर हम बोले कि देशभक्ति की भावना का परिचय देने के लिए ये पाठ हमारे सामने रखा गया है। अब ये मत आप सोचिए कि भाई हम तो स्टूडेंट्स हैं, हम देशभक्ति से क्या करेंगे। देशभक्ति हर व्यक्ति के अंदर होती है, क्योंकि हम डायरेक्ट या इनडायरेक्ट हर वे में अपने देश के लिए कार्य करते हैं। आप ये बोलोगे कि हम तो कुछ करते ही नहीं है, आप करते हैं। आप पढ़ रहे हैं, अपने देश के भावी देश के भविष्य के लिए पढ़ रहे हैं। आप अपने माता-पिता, गुरुजनों का, बड़ों का सम्मान करते हैं, अपने देश की सभ्यता और संस्कृति को बनाए रखने के लिए आप कार्य करते हैं। आपके अंदर देशभक्ति की भावना है, हम अपने देश को स्वच्छ साफ बनाए रखते हैं, वातावरण यहाँ का शुद्ध, तो मतलब आप बहुत तरीके से अपने देश के, के लिए कार्यरत हैं। ये मत सोचिए कि आप देखिए, अगर सड़क पर एक व्यक्ति झाड़ू लगाता है, वो अपने कर्तव्य का पालन कर रहा है इस देश के प्रति।
देश के, आप ये मत सोचो कि वो रोजगार कर रहा है, रोजगार भाई रोजगार तो हर व्यक्ति को चाहिए, पैसा चाहिए, लेकिन वो कर्तव्य अपना पूर्ण कर रहा है इस देश के लिए। उसी तरह आपका कर्तव्य क्या है, आप अच्छे से पढ़ाई करो ताकि हम आगे चल के अपने देश को अच्छा करा सकें, क्योंकि जब आप अच्छे से पढ़ाई करोगे तो आप आगे चल के एक अच्छे इंसान बनोगे और अपने देश की प्रगति में हाथ बटाओगे। अपने बड़ों के, अपने गुरुजनों का सम्मान करोगे तो क्या है, आप अपने देश की सभ्यता और संस्कृति को बाकी देशों के सामने प्रेजेंट करोगे कि हमारा देश विचारों में कितना उच्च है। तो मतलब हर एक व्यक्ति कहीं ना कहीं सिर्फ देशभक्ति के लिए, अपने देश के लिए काम करता है। देश में रहने वाला हर एक व्यक्ति अपने देश के लिए कार्य करता है। उसी तरीके से इस पाठ में भी बताया गया, वो छोटे-छोटे बच्चे जिन्होंने सरकंडे का चश्मा बनाकर लगाया, वो भी यहाँ पर ये चीज़ बता रहे हैं कि उन्होंने सिर्फ एक खेल खेल में चश्मा बनाकर नेताजी की मूर्ति पर लगा दिया, तो वो उनकी देशभक्ति की भावना को प्रकट कर रहा है। वो जानते हैं कि ये हमारे देश के दे, जो है देशभक्त रहे हैं, जिन्होंने हमारे देश की आज़ादी के लिए कार्य किया है, तो उनका सम्मान करना हमारा कर्तव्य है। बस सिंपल ये हम चीज़ है। तो मतलब ये पाठ हमारे सामने देशभक्ति की भावना को हमारे अंदर भरने के उद्देश्य से रखा गया है। फिर आते हैं netaji ka chashma पाठ के आधार पर सिद्ध कीजिए कि किसी भी कार्य में उसके पीछे छिपी भावना ही अधिक महत्वपूर्ण होती है। अब हमें ये चीज साबित करनी है कि हम अगर कोई काम करते हैं तो उसके पीछे हमारी भावना जो होती है वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो यहाँ पर देखिए क्या है, चश्मे वाला कैप्टन एक साधारण फेरी वाला देशभक्त था। कैप्टन की मृत्यु के दिन पान की दुकान सहित चौराहे की अधिकांश दुकानें बंद थी। इससे लोगों में कैप्टन के प्रति सम्मान की भावना का पता चलता है। तो मतलब वो एक लंगड़ा व्यक्ति था, चश्मा बेचने वाला था, मगर एक देशभक्त था, इसलिए उसके सम्मान में क्या हुआ, सारी दुकानें बंद हुई थी। कैप्टन की देशभक्ति की भावना के कारण सभी उसका अत्यधिक सम्मान करते थे। एक सामान्य व्यक्ति के प्रति लोगों के मन में व्याप्त श्रद्धा एवं सम्मान की भावना से सिद्ध होता है कि किसी भी कार्य में उसके पीछे छिपी भावना अधिक महत्वपूर्ण है। मतलब हम कैप्टन के सम्मान को देखकर ये बोल सकते हैं कि वो व्यक्ति कुछ नहीं कर रहा था, वो सिर्फ अपना कर्तव्य पूरा कर रहा था, लेकिन सभी लोगों के मन में उसके प्रति इतना सम्मान था। तो भावना हम किसी भी काम के लिए, हम कहते हैं ना अच्छी भावना से काम करो तो वो काम जरूर पूर्ण होता है। तो भावना हर काम के लिए बहुत मायने रखती है। आपके विचार से देश और देश प्रेम क्या है? अब यहाँ पर आप सभी के विचार अलग-अलग होंगे, तो मगर इसको लिखना कैसे है ये हम आपको जरूर बता सकते हैं। देखिए, चारों ओर सीमाओं से घिरे भूभाग का नाम ही देश नहीं होता, बल्कि उसमें रहने वाले सभी नागरिकों, नदियों, पहाड़ों, पेड़ पौधों, वनस्पतियों, पशु पक्षियों आदि से मिलकर देश बनता है।
देश प्रेम का वास्तविक अर्थ है देश की सीमा के भीतर रहने वाले सभी नागरिकों, नदियों, पहाड़ों, देश पौधों, पेड़ पौधों, वनस्पतियों, पशु पक्षियों आदियों से प्रेम करना एवं इसकी समृद्धि के लिए निरंतर प्रयास करना। तो देश क्या है, सिर्फ उसके अंदर रहने वाले लोगों से नहीं बन रहा, भूभाग से नहीं बन रहा, मतलब हर एक चीज से। और देश प्रेम का मतलब है उसके अंदर जितने भी लोग हैं सभी का आपसी प्रेम होना चाहिए और सभी की वृद्धि होनी चाहिए। नेताजी का पाठ चश, netaji ka chashma पाठ को पढ़कर आप जो अनुभव करते हैं उसे अपने शब्दों में लिखिए तथा बताइए आज जबकि देशभक्ति मजाक की चीज होती जा रही है, ऐसे वातावरण में भी निराश होने की आवश्यकता क्यों नहीं है? तर्क सहित उत्तर दीजिए। अब क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया क्या है कि जी आप क्या अनुभव करते हैं ये लिखिए। दूसरा, आज के वातावरण में देशभक्ति की भावना जो नष्ट होती जा रही है उससे हमें निराश होने की आवश्यकता नहीं है, इस चीज को हमें एक्सप्लेन करना है। तो देखिए क्या है, netaji ka chashma पाठ पढ़कर हमें यह अनुभव होता है कि देशभक्ति की भावना किसी भी व्यक्ति में हो सकती है और उसे व्यक्त करने का तरीका कुछ भी हो सकता है। यद्यपि आज देशभक्ति मजाक की चीज होती जा रही है, परंतु हमारे समाज में आज भी लोग देश की मिट्टी से जुड़े हुए हैं। उदाहरण के लिए यदि देश के किसी भी हिस्से में कोई दुर्घटना हो घटित होती है तो पूरा देश उस क्षेत्र के निवासियों की सहायता के लिए उमड़ पड़ता है। तो हम देखा ना, कहीं पे भी हो, बाढ़ आ जाए, सूखा पड़ जाए, तो सारे देश से वहां पे जो है हेल्प पहुंचती है, सभी से पहुंच, पूरे देश से हम लोग हेल्प करते हैं कि नहीं। तो यहाँ पर हम ये नहीं बोल रहे हैं कि देशभक्ति की भावना कम हो गई है, हमें इससे बिल्कुल भी निराश हम नहीं हैं। तो इस तरीके से हमारा ये पूरा टेस्ट पेपर यहाँ समाप्त हुआ। तो हमें उम्मीद है कि आप सभी ने अच्छे अच्छे से सबसे जवाब दिए होंगे, क्योंकि हम सब तो ये चैप्टर पहले से पढ़ चुके हैं तो अच्छा सा कर ही चुके होंगे। Magnet Brains आपको फ्री एजुकेशन तो अभी तक दे ही रहा था, अब आपके लिए बुक्स और ई बुक्स भी लेकर आया है। ये बुक्स आपको किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक अवेलेबल कराई जा रही है सभी सब्जेक्ट्स की। इसके अंदर आपको कंटेंट अच्छा दिया जा रहा है जो आपको पढ़ाई में बहुत ज़्यादा मदद करेगा। किस तरीके से, क्योंकि इसको हमने असरदार बनाने के लिए अलग-अलग कैटेगरीज में डिवाइड किया है। जैसे आपकी थ्योरी बुक्स हो गई, आपकी एमसीक्यूज बुक है, सैम्पल पेपर सोल्यूशन बुक है, तो अलग-अलग तरीके से ये बुक्स हम आपको दे रहे हैं। अब कैसे मिलेंगी ये बुक्स, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म दिया गया है, उसे फिल करके आपको सबमिट करना है। तो फिर आपके सबमिट करते ही हमारी टीम आपसे कांटेक्ट करेगी इस बुक के रिकॉर्डिंग। तो आगे और भी चैप्टर्स हैं जिसमें हम आपके लिए इस तरीके से टेस्ट पेपर लेकर आ रहे हैं, तो आगे देखते रहिएगा। Thank you for watching, bye bye.